अब्राहाम नाल परमेशर दा नेम जल परलो तो कई साल बाद संसार विच दुबारा फिर बहुत सारे लोक सन अते ओ सारे एक ही पाशा बोल दे सन परमेशर दे हुकम अनुसार सारी तर तिनू परंदी बजाए ओ सब एकठे होए अते एक शैर बनाया उन्ना नुस दा बहुत कमांड सी अते जो परमेशर ने कहा सी उस दी उन्ना ने कोई परवा ना कीती एथों तक के उन्ना ने स्वर्ग पहुंचन लई एक बुर्ज बनावना वी शुरू कीता परमेशर ने देख्या अगर ए सब मिलके बुराई करण वीच लगे रहे ता ए हूर भी बहुत सारी बुरियां गलना कर सकदे हन ता परमेशर ने उन्ना दी पाशा बहुत सारी पाशामा वीच बदल दिती अते लोककान नुस सारे संसार वीच खिलार दिता ओ शहर जिसनु उनना ने बनोना शुरू कीता सी ओ बाबल कहौँदा सी जिसदा मतलब उल्जना कई 100 साला बाद परमेशर ने एक व्यक्तिनाल गल कीती जिसदा नाम अब्राम सी परमेशर ने उसनु किहा आपना देश अते आपना परिवार छड अते उस देश वेच जा जिड़ा मैं तेनु दिखोंदा हां मैं तेनु बर्कत देवांगा अते तेनु वड़ी कौम बनावांगा मैं तेरा नाम महान करांगा, मैं उन्नानू बर्कत देवांगा जेडे तेनू बर्कत देनगे अते उन्नानू स्राप जेडे तेनू स्राप देनगे, तरती दे सारे कराणे तेरे कारण बर्कत पौनगे इसलई अबराम ने परमेशर दा हुकम मन्या उसने अपनी पत्नी सारई देनाल अपने सारे नौकर अथे सारी संपत्ती लई अथे उस देसवल तुर प्या जिड़ा परमेशर ने उसनू दिखाया सी कनान दा देस जदों अबराम कनान विच पोंचया परमेशर ने कहा अपने चारे पासे देख मैं तैनू अथे तेरे बच्यानू ए देस विरासत विच देवांगा जो तुँ देख रहा हैं तद अबराम उस देस विच वस गया एक दिन अबराम मलकी सिदक नू मिलया जो अत्महान परमेशर दा जाजक सी मलकी सिदक ने अबराम नू बरकत दित्ती अते कहा मुबारक होवे अत्महान परमेशर स्वर्ग अते तरती दे मालक दा अबराम तद अबराम ने अपनी सारी संपती दा दस्मा हिस्सा मलकी सिदक बहुत सारे साल बीट गए पर अबराम अते सारई दे कोई पुत्तर नहीं सी। नेम दो तिरा विचकार समझौता हुन्दा है।